अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और अल्लाह के रहम फ़ज़ल से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन सी जगह लेकर चलती हूँ, जहाँ मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि मैं ख़ुद जाऊँगी और अपने वीडियो के माध्यम से अपनी बात रखूँगी और आपको भी कुछ ऐसा दिखाऊँगी जो मैं ख़ुद देख रही हूँ। इसकी मैंने कभी कल्पना नहीं की थी, कभी मैंने इसका ख्वाब नहीं देखा था। और माशाअल्लाह जो वीडियोज़ आ रहे हैं, आपको पता ही है कि आजकल हम लोग बाहर हैं तो इन सब की बारे में भी मैंने नहीं सोचा था। खैर, अल्लाह की मर्ज़ी घुमाने की तो बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह पाक का जो हम लोग घूमे और ऐसी सी जगह गए। तो ज़्यादा बातों से वेस्ट समय को ना करते हुए आपको बताते हैं कि आज हम कहाँ के लिए निकले हैं। आपको पता है कि हम लोग अजमेर हैं तो आज हम अजमेर से चलते हैं पुष्कर और दूर है वो अजमेर से, लेकिन एक घूमने की बहुत खूबसूरत सी जगह है, जैसा कि आप इमारतों से देख ही रहे होंगे। और बहुत ज़्यादा पुष्कर मंदिरों से प्रचलित और प्रसिद्ध है और वहाँ सिर्फ़ मंदिर ही मंदिर आपको मिलेंगे और ब्रह्मा मंदिर भी आपको पुष्कर में मिलेगा। जो गए होंगे उन्हें पता होगा। तो ये देखिए रास्ते से गुजरते हुए हम सबसे पहले आपको एक नायाब चीज़ दिखाते हैं जो आपको पता होगा। तो यहाँ हम टैक्सी से जा रहे थे तो टैक्सी वाले भैया ने रोका था, उन्हें पता था कि मैं वीडियो बना रही हूँ। तो यहाँ काम चल रहा है और यहाँ विश्व के सात अजूबे बनाए जा रहे हैं, इसलिए यहाँ काम चल रहा है। तो ये जो गेट के पीछे था उसको, इसके पीछे मैंने जूम किया था, इसके पीछे ताजमहल था। तो यहाँ आप देख सकते हो, वीडियो से ज़्यादा क्लियर नहीं हो पाया था क्योंकि गाड़ी से बैठे थे। और जो चीन की सबसे बड़ी दीवार है और ताजमहल, जो विश्व के सात अजूबे हैं वो यहाँ बन रहे हैं और यहाँ काम चल रहा है। तो थोड़ी देर के लिए इन्होंने गाड़ी रोकी थी तो हमने थोड़ी सी क्लिप उसकी निकाल ली। और ज़ाहिर सी बात है जब ये बन के तैयार होगा तो यहाँ भी भीड़ भाड़ से मुझे लगता है कि पूरा सब जमा हो जाएगा, क्योंकि लोग जब यहाँ तक आएंगे तो इसको भी ज़रूर देखना पसंद करेंगे। और इससे पहले वाले व्लॉग में आपने देखा होगा कि हम अना सागर गए थे। तो पिछले व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि अना सागर बहुत बड़ा है, आई लव अजमेर, आपने देख लिया होगा। तो वाकई इस रूट पर जब हम निकले थे तो यहाँ भी अना सागर का आपको दिख रहा है। और लेकिन यहाँ अंदर जाने का नहीं है इधर से, वो मेन था। लेकिन ये लेक इतनी ज़्यादा बड़ी है कि आप देख सकते हो कितनी बड़ी है। तो यहाँ बैठने के लिए जगह है, यहाँ लोग उतर के फ़ोटो सेल्फी ले सकते हैं और रेलिंग लगी हुई है, तो आप यहाँ आराम से घूम टहल सकते हैं। और अना सागर भी बहुत बड़ा है। तो अब आपको यहाँ पुष्कर पहुँचते पहुँचते थोड़ा सा पुष्कर वाला फील आने लगा होगा पहनावे से और लैंग्वेज से। तो चलिए आप आगे लेके चलते हैं आपको।
हमको पता ही नहीं था। तो काहे नहीं जाते वहाँ?
अच्छा गाड़ी से ही जाते हैं। ट्रेन में नहीं जाते। वो देखो छोटे छोटे तो छोटे छोटे।
हेलो हिरन।
हेलो करो।
हेलो हिरन।
खिलाओ दस बीस का घास खिलाओ।
हेलो हिरन। देखो उसकी बड़ी शान।
चलो चलो चलो।
हिरन ऐसे हिरन ऐसे होते हैं क्या?
देखो सींगें लगी हैं इनके।
सींगे तो बड़ी बड़ी हैं।
की शादी हो गई, शादी होने के बाद उसके बच्चे बच्चे हुए, उसकी शादी हो गई और पीढ़ी चल रही है उसकी अभी। तब से किन्नर मानते हैं इनको। पुष्कर जी की जो ब्रह्म ब्रह्मा मंदिर है, विश्व में एक ही मंदिर है।
इन्होंने भी लड़की पर ही गलत नज़र डाल दी थी।
हाँ।
उसी ने शराब दे दिया ना कि तुम्हारा।
डबल डबल शादी की थी इन्होंने, जो उन्होंने शराब दे दिया। इनकी पत्नी जो है, जो रूस के चली गई थी पहाड़ी पे, वो वापस नहीं आई। उन्होंने कहा कि ठीक है, दुनिया में तेरी पूजा पूजा होगी नहीं, तेरी केवल जल पूजा ही होगी, इसके अलावा तेरी पूजा नहीं होगी। तभी से इसकी केवल ब्रह्मा जी की जल पूजा होती है, बाकी ऊपर कुछ भी नहीं चढ़ता। केवल वो जो अपन फूल अगरबत्ती लेके जाते हैं अपने दरगाह पे, जैसे केवल फूल।
क्या कहता खिड़कियाँ खोल लेना क्योंकि इससे उल्टी बहुत होती है। नहीं कर पाती है।
नहीं नहीं, अभी तो होता है, अब बातचीत अगर अपन करें ना तो नहीं होता।
अगर कर लेती हैं तो इनको लाद के निकाल। हाँ।
हम्म
तो आवाज़ आई आसमान से।
हम्म। तो हम ये देखिए चल रहे थे और जो हमारे टैक्सी वाले भैया थे वो बहुत अच्छे नेचर के थे। वो टैक्सी भी चला रहे थे साथ साथ में गाइड का भी काम कर रहे थे, बताते चल रहे थे हमें। तो वो बता रहे थे कि विश्व में एक ब्रह्मा मंदिर है, एक ही है और वहाँ सिर्फ़ जल चढ़ाया जाता है, ऐसा वो जानकारी दे रहे थे, जो उनको जितना नॉलेज थी तो वो हमें बताते चल रहे थे और जो भी चीज़ें आ रही थी, जो उनको पता था और उनको ज़्यादातर सारी चीज़ों के बारे में मालूमात थी क्योंकि वो यहीं के थे और उनका काम ही यही है। तो अजमेर से पुष्कर के लिए आपको बस भी मिल जाएगी, आप बाई बस भी आ सकते हैं और आप टैक्सी बुक करना चाहें तो आप टैक्सी से भी आ सकते हैं। हमने टैक्सी प्रेफर की क्योंकि और टैक्सी में आप शेयरिंग भी कर सकते हैं, अगर आप दो फैमिली हैं या कोई साथ में शेयर करना चाहता है तो इससे क्या है कि आपको थोड़ा सा किराए में कम पड़ जाएगा अगर आप शेयरिंग करोगे और बस से आओगे तो और भी कम पड़ेगा। लेकिन हमने प्रेफर किया क्योंकि चढ़ाई थी और थोड़ा आराम चाहिए था और मुझे भी गाड़ी लगती है अभी पिछली पीछे वो बोल रहे थे कि खिड़कियाँ खोल लेना और ये देखिए कितना खूबसूरत है, कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल नज़ारा था।
तो यूँ ही बातें करते करते आपको व्यू भी दिखा रही हूँ और माशाल्लाह आप देख सकते हो और हल्के हल्के काले बादल थे, बारिश का मौसम था, दो चार बूंदें भी पड़ रही थीं, लेकिन हम गाड़ी में थे तो सेफ़ थे और बहुत अच्छा नज़ारा था। वापसी में बहुत ज़्यादा बारिश हुई, बहुत ज़्यादा भयंकर बारिश हुई, लेकिन हम इसमें थे तो सेफ़ थे। तो हमने गाड़ी टैक्सी इसलिए कर ली थी कि ताकि बच्चों को भी थोड़ा सा आराम रहे और मुझे थोड़ी सी परेशानी हो जाएगी तो कोई बात नहीं, क्योंकि मुझे गाड़ी लगती है। और आप देख सकते हो ये कितना अच्छा था। और हम नीचे से ऊपर की तरफ़ चढ़ रहे थे, काफ़ी पुष्कर के हम नज़दीक थे, पुष्कर ही ये है, लेकिन ऊपर चढ़ाई के लिए आप देख सकते हो हम ऊपर आ चुके हैं। ये सारा नीचे का नज़ारा आप देख रहे हो, हरियाली हरियाली, कितना अच्छा, कितना खूबसूरत व्यू है यहाँ का। ये देखिए। और उसके बाद अब हम एंटर करने लगे थे और यहाँ आपको गुरुद्वारा दिखाएँगे पुष्कर में। पुष्कर में गुरुद्वारा है और बहुत ज़्यादा बड़ा गुरुद्वारा है, बहुत बड़ा गुरुद्वारा है। और ये भी एक यहाँ ये गुरुद्वारा ही है बहुत बड़ा। तो ये अभी इस वक्त बंद था बता रहे थे। उसके बाद हम पुष्कर से आगे चलते हैं। यहाँ हमने एंट्री कर ली थी गाड़ी से और यहाँ हमें बस गाड़ी लेकर आएगी, यहाँ आके छोड़ देगी। उसके बाद आपको रेगिस्तान अगर जाना है और पुष्कर आए हैं तो वहाँ जाने के लिए ही आएंगे। ये तो रास्ते का व्यू था। फिर आपको कच्चा सब कुछ मिल जाएगा जहाँ गाड़ी नहीं जाएगी, और जाएगी तो वो जिप्सी टाइप में जाती है, वो अलग ही होती हैं जो रेगिस्तान में चलती हैं, वो थोड़ी कॉस्टली आपको पड़ेंगी। और यहाँ पहुँचने के बाद आपको ये जगह जगह पे लगे हुए होते हैं कैंप टाइप के, और फ़िक्स रेट रहता है इनका। आ, इसकी कैमल की सवारी के लिए ये आपको घुमाएंगे रेगिस्तान में, जहाँ जहाँ घूमने की चीज़ें हैं, जगह हैं। तो ये देखिए ये सवारियाँ करवा के वापसी आ रहे थे और हम अंदर जा रहे थे और इन्होंने इसको कैमल को छुआ। तो ये बग्गी टाइप्स की हैं, इस पे बच्चे फैमिली बैठ सकती हैं और जो सिंगल कैमल होता है उसकी सवारी भी आप कर सकते हो, लेकिन वो बच्चों के लिए नहीं ठीक है। तो उसके बाद हम भी गाड़ी ने हमें यहाँ तक छोड़ दिया था। उसके बाद आप इनका रेंट पता करिए और ये आपको बिठा लेंगे और फिर हम आपसे सीधे मिलते हैं अपनी बग्गी पे। तो ये हमारी बग्गी है, आगे कैमल और ये जो हमें सवार करा के ये आपको घुमाते रहेंगे और आगे बताते रहेंगे कि क्या-क्या चीज़ यहाँ प्रसिद्ध है रेगिस्तान में। तो ये देखिए हमें रेगिस्तान में लेके चल रहे हैं घुमाने के लिए। और आगे की कुछ क्लिप्स थी मेरे पास जो इस वक्त नहीं है क्योंकि वो एक मिस हैपनिंग हो गई तो वो मेरे पास नहीं है, क्लिप्स चली गई। तो जहाँ ये बग्गी हमें लेकर जाएगी वहाँ आपको बंजारों की बस्ती मिलेगी, वहाँ बंजारे रहते हैं, नाचते गाते हैं और उनकी ड्रेस मिलेंगी, यही सब कुछ है वहाँ। और वहाँ आपको कैमल ही लेकर जाएगा।
हो गया मंगे जाने ना। के जाना क्या क्या दस पाँच रुपये अल्लाह बहुत देंगे हमारी मम्मी नहीं है भैया। कोई घाटे नहीं करते।
तो हम बंजारों की बस्ती में एंटर कर चुके हैं। आप देख सकते हो इधर बहुत काफ़ी ज़्यादा सुनसान है और मिट्टी मिट्टी रेत रेत और आपको यहाँ सिर्फ़ टहलने घूमने वाले पर्यटक ही मिलेंगे। ये देखिए रेगिस्तान शुरू हो गया था। उसके बाद फिर हम थोड़ा सा अपने लिए इंजॉय करेंगे, अपना टाइम गुजारेंगे। तो हमने थोड़ी देर के लिए अपना फ़ोन रख दिया था क्योंकि हम भी बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए थे। पहले गाड़ी से लंबा सफ़र किया, उसके बाद कैमिल पे, खैर कैमिल पे तो बहुत मज़ा आया। और कैमिल के ऊपर बैठी भी थी मैं, अनाया और जहरा तीनों को लेकर और यूसुफ जी नहीं बैठे थे। तो आगे वहाँ फ़ोटो वगैरह क्लिप बनाई होंगी और यहाँ हमारा वेलकम भी किया बाइक से। कुछ लोग जा रहे थे जो शायद यहीं के रहने वाले थे तो उन्होंने हमें वेलकम किया पुष्कर के लिए, वेलकम टू पुष्कर। तो थैंक यू सो मच, बहुत अच्छे भी लोग थे और यहाँ आके बहुत अच्छा लगा। और यहाँ आपको एक बाउंड्री टाइप आगे मिलेगी जहाँ करण अर्जुन की शूटिंग हुई है, यही भैया बता रहे थे। और उसमें एक गाना शूट किया गया है। हम्म, राणा जी माफ़ करना, जो करण अर्जुन में सॉन्ग है वो यहाँ शूट किया गया है। तो वो बहुत बड़ी सी बाउंड्री बनी हुई है, उसको ये बताते हैं रास्ते में कि उस मूवी का गाना यहाँ शूट हुआ था और मूवी के कई सीन यहाँ शूट किए गए थे। अनाया को बहुत मज़ा आ रहा था, बग्गी में जहरा भी इंजॉय कर रही थी। मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था क्योंकि ऊँट जब ऊपर की तरफ चढ़ता है, बग्गी नीचे होती है। ये बाउंड्री जिधर, हाँ यही बाउंड्री जो आपको दिख रही है, यही वो गाना शूट किया गया है। और यहाँ पूरा बंजारों का आपको मिलेगा, बंजारे ही यहाँ रहते हैं और उनका जीवन यापन इसी तरीके से सवारी करवा के और भुट्टे वगैरह बेचते हैं वहाँ और अपनी ड्रेस जो होती है वो किराए पे देते हैं। यही उनका मुझे लगता है जीवन गुजारने का तरीका है। और आप देख सकते हो कितने काले बादल हैं। और अब हम वापसी कर रहे थे अपनी गाड़ी की तरफ, यानी जहाँ से ये हमें लेकर आए थे वहाँ अब हम चल रहे हैं। और सुंदर सुंदर से ऊँट और आपको सब कुछ दिखाते हैं। और पहुँच गए थे फिर हम उसके बाद थोड़ा सा रास्ते में हम रुके थे और ये भी कुछ चीज़ थी घूमने के लिए। तो यहाँ हम लोग उतरे थे थोड़ा सा वीडियो बनाने के लिए। अंदर बहुत ज़्यादा बड़ा है, लेकिन थक बहुत गए थे, बहुत थक गए थे क्योंकि गाड़ी से फिर कैमिल की सवारी की दो बच्चों को साथ में लेकर तो बहुत थक गए थे। तो चलिए मिलते हैं वीडियो को ना लंबा करते हुए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अपना खूब ख्याल रखिए।